मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने केंद्र सरकार से आपदा प्रभावित हिमाचल को विशेष राहत पैकेज प्रदान करने व आपदा राहत कोष के प्रचलित मानदंडों में व्यवहारिक संशोधन की मांग की है। अमृतसर में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की उपस्थिति में उत्तरी क्षेत्रीय परिषद की इकतीसवीं बैठक को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस वर्ष भारी बारिश से राज्य में बारह हजार करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान हुआ है और इस आपदा में चार सौ इकतालीस से अधिक लोगों की मौत हुई है, जबकि तेरह हजार घर पूर्ण रूप से क्षतिग्रस्त हुए हैं। सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि राज्य सरकार ने प्रदेशवासियों के सहयोग से तत्काल राहत व बचाव कार्य शुरू किया और प्रभावितों के लिए आपदा राहत कोष भी स्थापित किया गया। मुख्यमंत्री ने कहा कि हिमाचल को शीघ्र ही विशेष राहत पैकेज प्रदान किया जाए ताकि राज्य के पुनर्निर्माण में उचित सहायता प्राप्त हो सके। बैठक के दौरान मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने हिमाचल में स्थापित 100 मेगावाट की शानन जल विद्युत परियोजना को मार्च 2024 में लीज की अवधि समाप्त होने पर हिमाचल को सौंपने में पंजाब सरकार के सहयोग मांगते हुए इस विषय में केंद्र से भी आग्रह किया। मुख्यमंत्री ने अन्य जल विद्युत परियोजनाओं के मुद्दों के अलावा जम्मू कश्मीर और लद्दाख के सीमा विवादों को शीघ्र सुलझाने की भी केंद्रीय गृह मंत्रालय से मांग की।